और सीतापुर नगर पालिका अध्यक्ष पद के लिए भारतीय जनता पार्टी ने नेहा अवस्थी को अपना प्रत्याशी घोषित किया था। नगर निकाय चुनाव में शानदार जीत दर्ज करके और नई जिम्मेदारी मिलने पर नगर पालिका अध्यक्ष नेहा अवस्थी से MUNSIF TV के संवाददाता अनवार हुसैन ने खास बातचीत की।
आज हम सीतापुर में नगर पालिका अध्यक्ष नेहा अवस्थी जी के पास हैं। आइए हम बात करते हैं कि आपको नई जिम्मेदारी मिली है, इस अवसर पर आप क्या कहेंगे। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद मैं देना चाहूँगा जो आप चुनाव जीती हैं, इसके लिए MUNSIF TV तरफ मुबारकबाद आपको। आप ये बताइए, आपको नई जिम्मेदारी मिली है, क्या कहेंगे आप इसमें?
अ, पहले तो सबसे पहले आपके माध्यम से मैं जनता का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया है सेवा का।
जी जी जी
और उसके अलावा जो हम लोग के ऊपर ये नई जिम्मेदारी है, जो अब बहुतों ने बताया कि भाई निज़ाम बदल गया है तो इंतज़ाम भी बदलेगा, ठीक है।
जी बेशक बेशक।
तो हम ये बताएं आपको कि हम लोग अभी अपनी हमारी टीम्स हैं जो कि सर्वे कर रही हैं और एक आपने सुना होगा ड्रोन से हम लोग नालों के और ड्रेनेज, पूरे सीतापुर के ड्रेनेज सिस्टम में नगर के हम लोग पूरा हम लोग ड्रोन से सर्वे करवा रहे हैं, जिससे कि हमें अपनी योजना बनाने में मदद मिलेगी और वो वेल प्लान्ड होगी।
जी जी। जी
हम लोग आज जो है ये नहीं कि आज ये टेबल खिसकाने से रास्ता बन जाएगा तो हम बना देंगे, ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी जी
हम लोग जो भी करेंगे मतलब हम उसको लॉन्ग टर्म सोच करके करना चाहते हैं।
जी मैम, ये देखा गया है कि नए सीतापुर में सुविधाएं हैं, लेकिन पुराने सीतापुर में एक भी पार्क नहीं है और ना ही कोई ऐसी सुविधा है, और आपसे अपेक्षा भी जनता ने बहुत की है, तो इस पे आप क्या किस तरीके से?
देखिए, अब वहाँ पार्क नहीं है तो उसके लिए जो भी जगह चिन्हित करनी होगी, जैसे भी होगा।
जी
देखिए, वहाँ के भी बच्चों का पूरा अधिकार है कि वो खेलें पार्क में, माएँ अपने बच्चों को लेके जाएं, तो वहाँ पे हम लोग पार्क का इंतज़ाम ज़रूर करेंगे।
जी और ये अभी मैं आ रहा था कल, तो लोगों ने मुझसे पूछा, कहने लगे ये सवाल ज़रूर करिएगा, क्योंकि जो आवारा पशु रात के टाइम है, अभी हमने आपको जैसा कि दिखाया अभी वीडियो में, तो वो चोटील हो चुके, मोटरसाइकिल से गिर गए हैं, इसके लिए आप क्या करेंगे?
देखिए, इसके लिए गौवंश संरक्षण के लिए हमारे पास राज्य सरकार से बहुत मदद है और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का जो है एक ये बहुत बड़ा मिशन है कि हम लोग गोवंशों को जो है रिहेबिलिटेट करें और उस पर जो है हमें राज्य सरकार से मदद मिलेगी और हम जो भी काम करेंगे उसके पक्ष में करेंगे और हमारी जनता को उससे ज़रूर आराम मिलेगा।
जी तो ये थी हमारे साथ नगर पालिका अध्यक्ष नेहा अवस्थी जी, MUNSIF TV से अनवार हुसैन।